South Asia Times Melbourne की तरफ से आज हमारे को बहुत एक नया मौका मिल रहा है पद्मश्री और बहुत सारे राष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित एक बेहद उम्दा कलाकार MANOJ BAJPAYEE से बात करने का। और ओकेजन ये है कि MANOJ BAJPAYEE की एक नई फिल्म जी ग्लोबल पे रिलीज होने जा रही है, सिर्फ एक बंदा काफी है। मनोज, थोड़ा बताएँ इस फिल्म के बारे में।
जी, एक लॉयर की कहानी है जो एक पंद्रह सोलह साल की बच्ची के साथ, जिसके साथ सेक्सुअल ऑफेंस हुआ है, सेक्सुअल मोलेस्टेशन हुआ है, उसके लिए वो लड़ाई लड़ता है, उस बच्ची को न्याय दिलाने में उसकी मदद करता है। तो ये पूरी कहानी यू नो चार, चार पाँच साल में घटती है और कैसे वो लगातार उस बच्ची के साथ खड़ा रहता है, उस बच्ची के माँ बाप के साथ खड़ा रहता है बिना, बिना एक पैसा फीस लिए हुए। और वो ऐसा करते हुए न सिर्फ अपनी जान को खतरे में डालता है, अपने परिवार को खतरे में डालता है, बल्कि अपने करियर को भी खतरे में डालता है, क्योंकि जो यहाँ पे ऑफेंडर है वो बहुत ही पावरफुल आदमी है।
मनोज, ये वही वकील हैं पीसी सोलंकी जिन्होंने आसाराम बापू को अंदर करवाया सलाखों के पीछे।
देखिए, पीसी सोलंकी हमने उनका, उनका राइट लिया तो वही रखा है, बाकी हमने अलग-अलग घटनाएँ जो हैं अलग-अलग जगह से हमने उठाया है, किसी एक जगह, एक जगह एक व्यक्ति पे ज्यादा फोकस नहीं किया हमने।
जी, और इसमें जो धर्मगुरु का जो किरदार अदा किया है सूर्यमोहन कुलश्रेष्ठ वो और आप दोनों ही फ्रेम में हैं मेजर, तो उनके बारे में कुछ बताएँगे?
जी, सूर्यमोहन कुलश्रेष्ठ लखनऊ के थिएटर के हैं और वहाँ के वो वेटरन है, लेजेंड हैं वो, और आते हैं बम्बई काम करने के लिए, जब भी उनको काम मिलता है बुलाया जाता है। बहुत ही कमाल के उम्दा कलाकार हैं, हर मतलब पूरे दिन वो अपने कैरेक्टर में रहते हैं, किसी से ज़्यादा बात नहीं करते हैं और बहुत ही सज्जन इंसान हैं। ये बात बड़ी अच्छी लगी। और पूरे दिन बिना, बिना समझौता किए हुए, बिना अपने ध्यान से हटे हुए वो अपने कैरेक्टर में ही लगे रहते हैं।
अच्छा मनोज, एक बात बताइए, आप अभी कुछ इंटरव्यूज में आपने कहा कि 40 दिन में आप फिल्म को समेटने का कोशिश करते हैं, लेकिन इस बंदा के लिए स्क्रिप्ट पे बहुत काम हुआ है, ऐसा क्यों?
नहीं नहीं, हमेशा पैंतीस चालीस दिन शूटिंग के उतने दिन लगते हैं, लेकिन अगर शुरू करें तो रिसर्च वगैरह तो लगता है उसमें।
जी
अगर फिल्म की स्क्रिप्ट लिखने से लेकर के शूटिंग तक पहुँचते पहुँचते कम से कम एक सवा साल लग जाते हैं। उसके बाद पैंतीस चालीस दिन की शूटिंग होती है, उसके बाद फिर छः आठ महीने की आपको पोस्ट प्रोडक्शन होता है। लेकिन शूटिंग जो है सिर्फ पैंतीस चालीस दिन में अमूमन मेरी फिल्में जिस तरीके की होती हैं वो खत्म हो जाती हैं।
और सुना है कि बंदा के लिए डायरेक्टर के नाम का सुझाव भी आपकी तरफ से आया और स्क्रिप्ट राइटर था।
जी, वो प्रोड्यूसर ने, प्रोड्यूसर और क्रिएटिव प्रोड्यूसर सुपर्ण जो है, और उन्होंने मुझे इस कहानी के बारे में, कहानी को नरेट किया, मुझे कहानी बहुत अच्छी लगी इस किरदार की।
जी।
तो मैंने कहा मैं करूंगा, लेकिन स्क्रिप्ट अच्छी होनी चाहिए और डायरेक्टर अच्छा होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि भाई डायरेक्टर और स्क्रिप्ट आप जो पसंद करोगे हम उसको लेके आएंगे और वो नया भी चलेगा हमको। तो मैंने ये अपूर्व सिंह कार्की जो डायरेक्टर हैं, इनका एक काम देखा था छह एपिसोड का एस्पिरेंट यूट्यूब पे, और और मैंने सुपर्ण को बोला था कि आप इनको लेके आइए। फिर सुपर्ण जो है, जो राइटर हैं हमारे, आ, उनको लेके आए थे। तो आ, तो ये इस तरह से चीजें अपने आप ही सही बैठती गई। अपूर्व कार्की के बारे में बताऊं कि वो बहुत ही कमाल के निर्देशक है। जब लोग फिल्म देखेंगे, उन्होंने पहली बार फिल्म बनाई है, लेकिन लगता नहीं है कि इस आदमी ने पहली बार फिल्म बनाई। इतनी उम्दा फिल्म बनी है, सब लोग तारीफ कर रहे हैं। फिल्म बड़े मतलब मुझे जिस तरह से प्यार मिल रहा है इसको सिर्फ प्रमोशन के स्टेज पे, और जिस तरीके से क्रिटिक्स ने पसंद किया है, मुझे लगता है कि कल जब तेईस तेईस तारीख को जब ये फिल्म जी फाइव ग्लोबल पे आएगी, तब <laughs> काफी लोग जो है, काफी संख्या में in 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 vast numbers they will come on Zee five Global and they will watch the film.
MANOJ, मैं अभी आपका एक interview देख रहा था ललन टॉप पे, और आपकी नेटुआ से लेके यहाँ बंदा तक की कहानी मैंने सुनी, और मैं खुद पर्सनली आपको मैंने काफी देखा है। आप हर अपने किरदार में, अपने हर रोल में, चाहे वो गली गुलियान हो, चाहे मतलब इन्वॉल्व हो जाते हैं। बंदा के लिए कुछ बताएंगे? आपके जैसे कुछ सीन्स ऐसे होते हैं जिन्हें लोग बरसों बरस तक याद रखते हैं। बंदा के बारे में कुछ ऐसे कुछ सीन्स यादगार हैं?
हाँ, बहुत सारे सीन है। एक एक सीन है जो शुरू में ही है, आ, आ, दूसरा सीन है, आ, बहुत सारे सीन है राजीव, मैं क्या बताऊं आपको राजीव जी, इसमें जितने भी कोर्ट कोर्ट के आर्गुमेंट है बड़े इंटरेस्टिंग लगेंगे आपको। आ, एक सीन है जो कि छत पे आ, मैं मेरी माँ के साथ है, जिसमें मैं कविता पढ़, मेरी माँ और मैं कविता पढ़ते हैं। एक सीन है ठीक बीच में आता है बच्ची के साथ, वो हर हर महादेव वाला जो मोमेंट है। और एक जो जिसकी सबकी बहुत सब लोग सबसे ज्यादा तारीफ कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ और मुझे बताया जा रहा है, वो है लास्ट की सात पेज का मेरा मोनोलॉग, जो कंक्लूडिंग स्टेटमेंट है, वो लोग उसकी बड़ी तारीफ कर रहे हैं। तो आप देख, मतलब इसमें देखने के लिए बहुत सारी चीजें हैं आपके लिए राजीव जी।
सुना है वो मोनोलॉग जो है बड़ा छह पन्ने से भी ज्यादा बहुत लंबा चौड़ा।
निश अरे छह पन्ने से ज्यादा था साहब, क्या बात कर रहे हैं। वो तो मतलब एक बार शुरू होता था तो रुकता ही नहीं था, मतलब इस तरीके से, और वो याद करना मतलब <laughs> बहुत टेढ़ी खीर थी।
अच्छा, इस फिल्म में भी आपने स्कूटर चलाया है?
हाँ हाँ, और कहाँ से चला है?
और फैमिली मैन में तो आपका
फैमिली मैन में स्कूटर नहीं चलाता हूँ, फैमिली मैन में एक छोटी गाड़ी है वो चलाता हूँ।
हाँ नहीं लेकिन वो पीछे आप जब बैठे वो एक सीन आपका बड़ा मशहूर हुआ ना जिसमें
हाँ नहीं नहीं फैमिली मैन तो फैमिली मैन तो पूरी दुनिया में पसंद किया जाता रहा है। अभी भी लोग जो है जब फ्री हो फ्री होते तो देख लेते हैं।
हाँ लोग बहुत जानना चाह रहे हैं कि इसका तीसरा तीसरा सीजन कब शुरू होने वाला है।
अरे अगले साल अगले साल आएगा, अगले साल अगले साल ज़रूर आएगी, अगले साल के एंड तक में।
जी तो हमारी South Asia Times Melbourne की तरफ से आपको अग्रिम शुभकामनाएं हैं बंदा की कामयाबी के लिए।
Thank you thank you Rajeev
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करने के लिए। Thank you, thank you very much.
thank you Rajeev ji, thank you, नमस्कार।